टाइटल, Bachche Or jaadu ka jhula। यह कहानी है एक छोटे से गांव के एक बच्चे की। नाम था राजू। वह गरीब था, लेकिन उसमें खुशी और उत्साह की कोई कमी नहीं थी। एक दिन वह अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था जब उन्होंने एक खरगोश को देखा। राजू के दोस्तों ने उस खरगोश को पकड़ लिया और कहा, आओ देखो हमारा नया खिलौना कैसे है। वे खरगोश के पास गए और उसके कानों को पकड़ा। खरगोश बहुत डर गया और बोला, कृपया मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करूंगा। राजू ने खरगोश की बातों को सुना और उसे छोड़ दिया। खरगोश बहुत आभारी था और राजू को एक जादू का झूला देने का फैसला किया। खरगोश ने झूले को दिया और कहा, यह झूला है, यह आपके सभी इच्छाओं को पूरा कर सकता है, लेकिन एक शर्त है, आपको दूसरों की मदद करनी होगी। राजू ने झूले को खुशी खुशी घर ले जाया और अपने दोस्तों को बताया कि यह झूला कैसे काम करता है। सबके पास जिंदगी में अपनी अपनी इच्छाएं थीं और सबने झूले की मदद से वो इच्छाएं पूरी की। राजू की मां बीमार थी और वह चाहता था कि वह उसकी सेवा कर सके, लेकिन उसके पास समय नहीं था। तब राजू ने झूले से बीमारी को दूर करने की मांग की और झूले ने वो भी पूरी की। गांव वाले दिन रात झूले का इस्तेमाल करते रहे और वे सब खुश थे। लेकिन एक दिन एक दुखी राजा गांव में आया और झूले के बारे में सुना। वह झूले को अपने पास लेने के लिए आग्रह किया, लेकिन गांव वाले ने इनकार किया। राजा ने खरगोश को बुलवाया और उससे झूले की बात की। खरगोश ने कहा, राजा जी, मैं आपको झूले दे सकता हूं, लेकिन आपको भी यही शर्त माननी होगी, आपको दूसरों की मदद करनी होगी। राजा ने सहमति दी और झूले को अपने महल में ले गए। झूले ने राजा को उसकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए मदद करने का तरीका सिखाया।